A wonderful morning to all my viewers. नमस्कार, सुप्रभात, आभार, अभिनंदन। मैं स्मिता गुप्ता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम बिहार बिहान में। दोस्तों, नया वर्ष हो, नया महीना, नया दिन हो या फिर नया सवेरा, बहुत ज़रूरी है कि हम इसकी शुरुआत, इसका स्वागत एक नई सोच, एक प्यारी सी मुस्कान और सकारात्मक सोच के साथ करें। अगर हमारी सुबह खूबसूरत होगी, हमारी सुबह सकारात्मक होगी, इसका असर, इसका प्रभाव कहीं ना कहीं हमारे पूरे दिन पर होगा और ये हमारे सभी कार्यों को सकारात्मक सकारात्मकता के साथ आगे बढ़ने में मदद करेगा। कहते हैं जीवन हमारा अच्छा या बुरा हमें नहीं मिलता, इसे अच्छा या बुरा बनाना हमारे ऊपर होता है, क्योंकि हमें तो बस एक जीवन मिलता है। जी हाँ, हर कोई अपने जीवन में सफलता हासिल करना चाहता है। कई बार हम उस रास्ते पर चलते चलते रास्ते में आई मुश्किलों से घबरा जाते हैं, उनका डट कर सामना नहीं कर पाते। ऐसे में कई बार कई महापुरुष, कई विचारकों के विचार हमारे राह में आने वाली मुश्किलों से सामना करने में हमारी मदद करती है और हम फिर से एक नए जोश के साथ अपने काम, अपनी ज़िंदगी में फिर से जुड़ जाते हैं। जी हाँ, हमारे बिहार बिहान कार्यक्रम का जो पहला सेगमेंट है वो होता है अनमोल वचन। जी, जहाँ की हम कुछ खास महान विचारकों, महान पुरुषों के द्वारा कथित कुछ बातों को आप सभी के साथ साझा करते हैं। तो देखते हैं क्या है खास हमारे आज के पहले सेगमेंट अनमोल वचन में।
महात्मा गांधी ने कहा था, एक विनम्र तरीके से आप दुनिया को हिला सकते हैं।
हम हर दिन हमारे स्टूडियो में किसी एक विशेष क्षेत्र से एक विशेष व्यक्तित्व को आमंत्रित करते हैं और उस क्षेत्र से जुड़ी जानकारी प्राप्त करते हैं। जी हाँ, और आज हमारे जो खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी कलाकारी की अगर बात करें, एक ऐसे कलाकार जो उन सारे वेस्टेज चीज़ों को मिलाकर उन्हें खूबसूरती से एक पोर्ट्रेट के रूप में ढाल देते हैं। जी हाँ, खूबसूरत को खूबसूरत बनाना ये बहुत ही आसान कार्य है, लेकिन जब आप उन सारी बेकार चीज़ों को मिलाकर उन्हें खूबसूरत रूप देते हैं, ये अपने आप में एक अद्भुत कला है। जी हाँ, हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं broken glass artist Shubham Verma. आइए स्वागत करते हैं हमारे आज के एक खास मेहमान शुभम वर्मा का। शुभम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
आपको और आपकी जनता को बहुत बहुत धन्यवाद हमारा।
Shubham ji, broken glass shattered glass एक बहुत ही यूनिक नाम है, एक बहुत ही अद्भुत कला है और ये आज कल बहुत ज़्यादा लोकप्रिय भी हुआ है। इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
जी, शैटर ग्लास आर्ट इसको बोलते हैं, जिसकी शुरुआत साइमन बर्जर, जो कि रहने वाले स्टॉल स्टॉकहोम शहर, स्वीडन देश के स्टॉकहोम शहर निवासी हैं, उनके द्वारा शुरू किया गया।
जी।
यह काम पहले पहला पीस उन्होंने सन 2016 में बनाया। 2018 के बाद उनका काम प्रचलन में आया और धीरे धीरे करके आज विश्वविख्यात हो गया।
स्वीडन से भारत की जो यात्रा थी शुभम वर्मा तक पहुंची। शुभम, आपके जीवन जीवन में स्कूल कॉलेज से ही आपकी रुचि थी इन सारी चीज़ों में, कलाओं में, या फिर कोई एक ऐसा वक्त था, कोई ऐसा दौर था या कोई ऐसा टर्निंग पॉइंट था जहां आप इस क्षेत्र से जुड़ गए और ये आपकी रुचि बन गई?
जी, शुरुआती दौर से ही मेरी रुचि हमेशा कला के क्षेत्र में रही।
जी।
मैंने चीज़ों को उठाकर उनका इस्तेमाल किया, उन्हें उनका रूप बदला और नई नई कलाकृति के रूप में बदलाव करके प्रदर्शित किया।
हम्म हम्म। जी।
आप आटे से शुरू करते हैं, एक छोटा सा आटा जो हम सानते हैं, खाते हैं रोटी बना के।
हम्म हम्म।
मेरी मम्मी वो बचपन में बनाया करती थी, मैं उससे कलाकृति बना के उसे सिकवा के उसे खाया करता था।
बचपन से ही कहीं ना कहीं आपके अंदर कला का जन्म हो चुका था।
जी।
शुभम जी, आपने इसी क्षेत्र में अपनी पढ़ाई, अपनी कॉलेज, अपनी कॉलेज की डिग्री ली है या इससे परे भी आपने कुछ अलग एक कोर्स किया है?
मैम, इससे परे मैंने अब एमबीए की तरफ, थोड़ा मैनेजमेंट की तरफ मेरा थोड़ा ध्यान रहा है।
हम्म हम्म।
तो अभी मैम क्या है कि बिज़नेस करना बहुत आसान है, बस उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल है।
जी बिल्कुल।
तो मैनेजमेंट की पढ़ाई मेरे हिसाब से सभी को करनी चाहिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल, आप किसी भी क्षेत्र में कार्य करते हो, आप बिजनेस करते हो, सर्विस करते हो, एक छोटे व्यवसाय को करते हो या एक बड़े व्यवसाय को करते हो, बहुत ज़रूरी है कि आप में एक मैनेजमेंट कैपेसिटी हो जो कि आप एक कोर्स के जरिए प्राप्त कर सकते हैं।
जी। जी।
इस क्षेत्र में रुचि आने की वजह आप खुद थे या आपके दोस्त या आपके घर में कोई ऐसा एक माहौल था जहाँ कला प्रेमी थे आपकी आपके पिताजी या आपकी माताजी, जहाँ कला से जुड़े लोग थे?
जी, मेरे माताजी पिताजी का हमेशा से मुझे सहयोग रहा है। वो हमेशा मुझे सपोर्ट करते आए हैं काम करने के लिए, कलाकृति बनाने के लिए।
हम्म हम्म।
मेरे इंस्पिरेशन मैम सबसे पहले रही है साइमन बर्जर इस शीशे वाले काम के लिए।
जी।
मैंने उनका काम देखा तो वो फ्लैट ग्लास जो कि मार्केट में अवेलेबल है उस पर लेके वो वर्क करते हैं।
हम्म हम्म।
उनसे इंस्पायर होकर मैं वेस्ट मटेरियल को रिसाइकिल करके उस तरह का काम करने की कोशिश किया और जिसमें मैं सफल रहा।
वेस्ट मटेरियल्स को आप रिसाइकल करते हैं, ये एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है।
यस मैम yes ma'am
इस प्रोसेस में आपको कितना वक्त लगता है और आप अकेले इस कार्य को करते हैं या आपके साथ और लोग भी जुड़कर इस कार्य को करते हैं?
मैम बिल्कुल अकेले करता हूँ, बस अगर एक दो सहयोगी हो जाते हैं तो एक हेल्पिंग हैंड मिल जाता है।
हम्म, हम्म।
तो कभी कभार लोग आते हैं, हमारे कार्यकर्ता कर्मचारी लोग आते हैं और मुझे सपोर्ट करते हैं।
तो इसमें कितना वक्त लगता है इसको वेस्ट मटेरियल्स को रीयूज़ के लिए तैयार करना और फिर उससे एक आर्ट का रूप देना, उसे एक पोर्ट्रेट का रूप देना, इसमें कितना वक्त लगता है?
मैम अगर कंटिन्यू बनाने लगे तो 20 से 22 घंटा मुझे लगेगा एक कलाकृति को तैयार करते करते।
जी। 20 से 22 घंटे का वक्त लगता है और कहीं ना कहीं आप थोड़ा-थोड़ा अगर कार्य करते हैं तो कई दिनों के बाद।
20 से 22 घंटा, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, depends upon the time.
Okay, ये ये निर्भर करता है कि आपकी जो कलाकृति है उसका आकार क्या है, उसका वजन क्या है।
Yes ma'am.
और
और साथ साथ मैम मेरे पास वक्त कितना उसको देने के लिए, सबसे बड़ा चीज़।
जी, जी बिल्कुल। अगर अब तक की बात करें शुभम जी, आपने शुरुआत जब किया तो कौन सी कलाकृति आपने सबसे पहले बनाई?
मैम शुरुआती दौर में सबसे पहले मैंने हमारे मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी के प्रमुख सलाहकार हैं श्री अंजनी कुमार सिंह, जो कि बिहार म्यूजियम के डायरेक्टर हैं।
जी। जी, जी।
पहली कलाकृति, भारत की पहला पहली कलाकृति मैंने उनकी बनाई और उन्हें भेंट स्वरूप प्रस्तुत की, जिन्होंने जिन्हें उस उन्होंने अपने म्यूजियम में लगा रखा है।
हम्म, हम्म। ओके, अंजनी कुमार का आपने पहला कलाकृति बनाया और वो म्यूजियम है।
जी जी
उसके बाद का जो सफ़र रहा है शुभम आपका, प्रथम कलाकृति से अब तक का जो सफ़र रहा है उसके बारे में विस्तार से हमारे जनता को बताइए।
जी। उसके बाद मैं बिहार राज्य पुरस्कार प्रतियोगिता में कंपटीशन में बैठा।
हम्म।
वहाँ पे मैंने अपनी भारत की दूसरी कलाकृति तैयार की, पर मैं मुझे ना बिहार सरकार से उस वक्त कोई सपोर्ट मिला, ना ना उद्योग विभाग से। बस खाली मुझे जनता का प्यार, आप लोगों का प्यार मिला, आप लोग मुझे जाने पहचाने, मेरे काम को समझे और और मुझे सपोर्ट किया, बस ये मुझे मिलता रहा। तीसरी कलाकृति में मैम मैंने अपना भारत का नेशनल रिकॉर्ड क्रिएट किया इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से, जिसमें मैंने भगवान श्री गणेश जी की प्रतिमा तैयार की थी।
क्या बात। जी।
चौथी कलाकृति मैम हमारी गुरुद्वारा पटना साहिब जो है वहाँ पे म्यूजियम में डिस्प्ले है, जिसमें गुरु गोविंद सिंह जी की कलाकृति मैंने बना के वहाँ भेंट स्वरूप प्रस्तुत की।
हम्म। जी।
जी। उसके बाद मैम अभी और वर्क कर रहे हैं उस पर, और भी नए नए प्रोडक्ट्स उस पर हम सोच रहे हैं, डिज़ाइन कर रहे हैं। और अब मैम कार से ऊपर उठ के ट्रक और बस के बड़े बड़े शीशों पे हम काम कर रहे हैं।
ओके, ये जो आप वेस्ट मटेरियल्स की बात कर रहे हैं।
यस मैम, जिसकी लंबाई चौड़ाई करीब सात फीट आठ फीट के आसपास होती है।
जी। हम्म।
उतने बड़े शीशे पे काम करना मैम अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
बिल्कुल, क्योंकि आप जब कांच से जुड़ी कोई कलाकृति बनाते हो तो उनका एक स्थान से दूसरी जगह लेकर जाना भी ये बहुत बड़ी कठिनाई होती होगी, उनकी पैकिंग, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेकर जाना, उन्हें संभालना, क्योंकि हम जानते हैं कि कांच को बहुत ही संभाल के, बहुत ही सहेज कर रखा जाता है।
यस मैम, जी।
आपने श्री गणेश की प्रतिमा, उनकी कलाकृति बनाई, साथ ही साथ गुरु गोविंद सिंह की प्रतिमा कलाकृति बनाई है। ये एक बहुत ही अलग किस्म की कला है, एक अलग किस्म का आर्ट है। आज बहुत सारी संस्थाएँ हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं जहाँ आपको अलग-अलग कलाओं की ट्रेनिंग दी जाती है। आपने इसकी ट्रेनिंग कहीं से ली या खुद ही इसका निर्माण करना शुरू किया किसी को देखकर?
बात करते हैं इंस्पिरेशन की मैम, सिखाने वाला तो कोई था नहीं, भारत का मैं खुद पहला कलाकार हूँ इस काम को करने वाला।
जी। हम्म हम्म।
तो साइमन बर्जर जी से इंस्पिरेशन लेके मैंने ये काम शुरू की लॉकडाउन के दौरान।
हम्म।
उस वक्त त्राहिमाम फैला हुआ था, लोग नौकरी नौकरी से अपना हाथ धो बैठे थे, मैं भी उस वक्त जॉबलेस था मैम।
जी जी। हम्म।
तो वहाँ पे मैं उनसे इंस्पिरेशन लिया, उनके साथ साथ पूरे विश्व के और भी कलाकारों का मैंने काम देखा, समझा, बट मुझे उनका काम बड़ा पसंद आया। तो मैंने सोचा कि इसे किया जा सकता है और मैंने पहली बार कोशिश की, दूसरी बार कोशिश की, तीसरी बार मैंने भारत की पहली कलाकृति तैयार कर दी थी।
हम्म हम्म। ओके, तीसरी बार।
जी।
ओके, तो कई बार बनाने के दरमियान आपको ऐसा लगा कि यहाँ पर किस प्रकार हम इसको मुझे करना है, तो क्या कहीं ना कहीं आपने यूट्यूब या फिर उन्हीं की कलाकृतियों को देखकर सीखा?
बस उनकी कलाकृति बनाने के तरीकों को मैंने देखा। उसके बाद मैम जब हम काम करने आते हैं वेस्ट मटेरियल पे, तो चूंकि ये कार, बस, ट्रक इन सब का शीशा होता है वो कर्व होता है, ऊपर से घुमावदार होता है, वो समतल नहीं होता, तो उसे तोड़ के पहले समतल करना पड़ता है बराबर, तभी हम उस पर कोई कलाकृति बना सकते हैं।
हम्म हम्म। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
<clears throat> उसके बाद मैम हम लोग वहाँ पर से ये चीज़ देखें, सीखे थोड़ा बहुत साइमन बर्जर से इंस्पायर होकर, बाकी सब मेरा खुद का एक्सपेरिमेंट रहा, कुछ अनसक्सेसफुल हुए बट उनसे सीख मिली मुझे और मैं सक्सेसफुल अटेम्प्ट करने में कामयाब रहा।
हम्म हम्म। हम्म। शुभम, किस प्रकार ये पूरा कार्य होता है, कैसे आप उसे सहेजते हैं, कैसे आप उन्हें नया रूप देते हैं, कितना वक्त लगता है, इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएं भी और दिखाएं भी।
जी। कबाड़ से शीशा लेकर आना सबसे पहला काम। जब हम लोग किसी कबाड़ के जगह पे जाते हैं तो वहाँ बहुत सारे कबाड़ के चीज़ फेंके हुए रहते हैं, उन सब में से सबसे बेहतर शीशा चुनना या फिर जाके कांटेक्ट करना कार के ग्लास डीलर से, उनसे लेना। इस तरह से मैं शीशा पहले प्रोक्योर करता हूँ, उसे दोस्तों की मदद से घर पे लेकर आता हूँ, फिर उस पर मैं काम, उस पर मैं काम करना शुरू करता हूँ। सबसे पहला स्टेप में है टूटे हुए शीशे के ऊपर लगा हुआ स्टिकर, कंपनी का स्टिकर हटाना, उन सबको मैं हटाया, गाड़ी शीशे को धोया, साफ़ किया, उसके बाद शीशे को समतल करना, उसके बॉर्डर को काटना। हम शीशे देखते हैं उसके चारों तरफ बॉर्डर रहता है स्टिकर का, पेंट का, तो उन सबको हटाना। उसके बाद शुरू होती है हमारी कलाकारी। हमें क्या बनाना है उस पर सबसे पहले ये सोचना है। उसके आउटलाइन बनाने के बाद हम लोग उस पर छेनी का दाग करना शुरू कर देते हैं। एक महीन कारीगरी से हमें कला, हमारी कलाकृति स्पष्ट हो जाती है। कलाकृति के स्पष्ट होने के बाद हम लोग लाइट और शेडो का ध्यान रखते हुए उस पर उस अनुसार अपना काम करते हैं और कलाकारी तैयार करते हैं। आपको मैं दिखाना चाहूँगा एक छोटी सी झलक कला मेरे काम का।
जी।
देखिए, छे, सिर्फ हथौड़े और छेनी के मदद से इस पर काम हो रहा है।
कह सकते हैं कि इसमें बस आप दो औजार का इस्तेमाल करते हैं और कितना दबाव देना है, कितना प्रेशर डालना है ताकि वो कांच टूटे भी नहीं और उस कांच का एक सही इस्तेमाल हो सके।
जी।
जी बिल्कुल शुभम, ये बहुत ही सराहनीय कार्य आप कर रहे हैं। लेकिन शुभम, आपसे जानना चाहेंगे कि आप इस कार्य को अगर किसी संस्था के रूप में या ट्रेनिंग सेंटर के रूप में खोलना चाहें तो भी आप इस कार्य को कर सकते हैं।
जी मैम, ज़रूर। इस काम की शुरुआत 2016 से जैसे हुई मैम, प्रचलन में आते आते इतना वक्त लग गया और अब इस काम को लेकर ये इसका मार्केट इतना पीक पर है कि हमारे देश में तो नहीं पर विदेशों में लोग शॉपिंग मॉल के बाहर, घरों के बाहर लगे हुए शीशे पे कलाकृति प्रस्तुत करते हैं।
जी। जी।
हम लोग इस तरह से उनका काम देख सकते हैं।
बिल्कुल, आज अगर हम इंटीरियर डिज़ाइनिंग की बात करते हैं, आ, आप किसी रेस्टोरेंट जाते हैं, कैफ़े जाते हैं, किसी घर में जाते हैं, हर जगह आपकी डिज़ाइनिंग के बारे में बात होती है।
यस मैम।
पोर्ट्रेट के अलावा अगर हम ब्रोकन और स्कैटर्ड ग्लास की बात करते हैं तो इसका इस्तेमाल और किन क्षेत्रों में किया जा सकता है?
मैम, इसका इस्तेमाल हमें सबसे पहली बात कि मैम जो लोग गरीब हैं उन उनके पास छत ढकने को भी जगह नहीं है।
हम्म हम्म।
सबसे पहले फैशन मैम जो स्टार्ट होता है एकदम डाउन से स्टार्ट होता है। ये डेनिम जो हम लोग पहन रहे हैं क्लासिक है, इसकी शुरुआत कोयला खदान के मजदूरों के लिए बनाने के साथ हुई थी और आज के डेट में हाईएस्ट रैंकिंग मॉडल्स ये डेनिम को यूज़ कर रहे हैं, फैशन शो कर रहे हैं। इसी तरह से मैम शीशे के इस्तेमाल के बारे में कहें तो गाड़ी के आगे लगाने के लिए तक ठीक है, लेकिन हम घरों की बात करें तो छोटे-छोटे आप लोग झोपड़ी देखते हैं, शेड्स देखते हैं, उन सब जगह भी इनका प्रयोग हो सकता है, आ सकता है।
जी।
और मैम जिस तरह से मैंने इसका नया रूप प्रस्तुत किया बाज़ार में कलाकृति के रूप में, मैम इसको बहुत तरीके बहुत तरीके की चीज़ें हम इससे बना सकते हैं।
जी।
Lamp shade and all example है बस खाली मैम इसका।
तो इसके लिए आप कहीं ट्रेनिंग क्लासेस भी लेते हैं जिसमें छोटे बच्चे या बड़े यंगस्टर जो भी इस क्षेत्र में आना चाहते हैं या इस कला को सीखना चाहते हैं, उनके लिए आपकी क्या योजनाएं हैं?
मैम अभी तक तो मेरे मेरे पास ऐसा कोई ऑफ़र आया नहीं है, पर अगर आगे आता है तो ma'am I am okay with it.
हम्म हम्म। जी। आपने बताया कि आप जो कलाकृतियाँ बनाते हैं वो कैरी करना एक स्थान से दूसरे स्थान पर ये बहुत ही मुश्किल है क्योंकि इनका वजन बहुत ज़्यादा होता है, 25 से 30 किलो।
लेकिन अभी ब्रेक पर जाने से पहले हमारी बात हो रही थी कि अगर हम इंटीरियर डिज़ाइनिंग में, हमारे घरों में, हमारे डाइनिंग हॉल में, रेस्टोरेंट में, कैफ़े में इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो इतने वज़न के साथ तो हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये क्या छोटे आ, आकार में या कम वज़न के साथ भी इसकी खूबसूरती को उकेरा जा सकता है?
मैम बात करते हैं छोटे आकार की, चूँकि ये शीशा रिसाइकिल किया हुआ है तो ये समतल है नहीं। अगर मैम मैं इसके छोटे साइज़ में भी बनाता हूँ तो मैम उस पर मैं उतने ही प्रेशर से लगाऊँगा जितना मैं बड़े पे लगा तो शीशा तो टूटेगा उतना ही। इसी वजह से छोटे कलाकृति में मुश्किलें ज़्यादा बढ़ जाती है। मैम बात करते हैं बड़ा बड़े कलाकृति की, उसकी वज़न इतना ज़्यादा ज़्यादा हो जाती है कि उसे पोर्ट पोर्ट करना मुश्किल हो जाता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर। परंतु मैम एक बार अगर वो सेट हो गया फ्रेम पे किसी भी एक स्थायी जगह पर, तो मैम उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगा। वो एक जगह कहीं फिक्स हो सकता है, उसके बाद वो ना झड़ेगा ना गिरेगा, प्रॉपरली वहाँ पे वो रहेगा जब तक लोग वहाँ रखना चाहते हैं उसे।
ओके। अ, अभी हमारे यहाँ शुभम जी जो इचिंग ग्लास, स्टेन ग्लास जो कि हम अपने मिरर्स में, अपने खिड़की दरवाजे में भी इस्तेमाल करते हैं। अ, बहुत सारे बड़े-बड़े हॉल में या ग्लासेस के साथ हम उसका इस्तेमाल करते हैं उसकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए। तो क्या इस तरह के उपयोग हम ब्रोकन ग्लास के साथ कर सकते हैं?
मैम बिल्कुल कर सकते हैं, परंतु ये एचिंग ग्लास और अलग-अलग तरीके के शीशे, मैम इन सब का तरीका अलग है, सब मशीन मेड है, कोई हैंडमेड नहीं है।
जी।
और हम जो काम कर रहे हैं वो हैंडमेड है, उसमें इंसानी मेहनत का वो नतीजा है, नतीजा है मैम। तो मैम उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं हर जगह पे। आप रेस्टोरेंट कैफ़े की बात कर रहे हैं, घर की बात कर रहे हैं, कहते हैं टूटा हुआ शीशा रखना अशुभ होता है, परंतु मैम शीशे को तोड़कर ही उस पर कलाकृति बनाया गया तो वो अशुभ कहाँ से हुआ?
बिल्कुल नहीं।
जी मैम, तो उस तरह से उसे हम हर जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल। आपने जब शुरुआत किया तो सबसे पहले आपने बताया कि आपने भगवान की भगवान बुद्ध की भी मूर्ति बनाई है। आ, आपने श्री गणेश की भी कलाकृति तैयार की है। साथ ही साथ आपने जो आपके मुख्यमंत्री के सलाहकार हैं उनकी कलाकृति तैयार की, भारत का मानचित्र बनाया। अगर भविष्य की योजनाओं के बारे में बात करें, क्या आप ब्रोकन ग्लास को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं? आप इसमें अपना भविष्य कहाँ तक देखते हैं? इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
मैम इसके पहले तक मैं जो भी काम कर रहा था वो काम सब लोग जानते थे, मार्केट में कंपटीशन मेरे लिए बहुत ज़्यादा था, करने वाले लोग बहुत भरे पड़े हैं बाज़ार में। पर ये जो टूटा हुआ शीशा का काम है, शैटर ग्लास आर्ट, इसमें मेरे कंपटीशन में भी कोई नहीं आया इस मार्केट में।
जी।
तो मैम मेरे लिए इसको लेकर आगे बढ़ना बहुत ही आसान हो गया। मैम मुझे नाम पहचान जो भी मिली सिर्फ इस कलाकृति के बदौलत मिली, वरना मधुबनी से लेकर टिकुली काम करने वाले, मॉडर्न पेंटिंग, एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग काम करने वाले बहुत लोग बधेरों आर्टिस्ट पड़े हैं बाज़ार में।
बिल्कुल।
बट मैम ये टूटा हुआ शीशा जो है ये मुझे लेकर आया आगे और मैं इसे आगे लेकर जाऊंगा। अभी मैम मैं वर्ल्ड रिकॉर्ड्स की तैयारी कर रहा हूँ।
क्या बात है।
नेशनल रिकॉर्ड मेरा बन चुका है, वर्ल्ड रिकॉर्ड मैं बनाने वाला हूँ।
जी। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। इसमें कितना कंपटीशन है या आपके साथ साथ और कितने लोग हैं पूरे विश्व से कह सकते हैं जो कि इस रिकॉर्ड के लिए खड़े हैं या तैयारी कर रहे हैं? साथ ही साथ इससे पहले क्या किसी ने इस क्षेत्र में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है?
जी नहीं मैम, इस क्षेत्र में किसी ने अभी तक वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं बनाया है। भले इस कलाकृति को पे, इस इस कला शैली पे काम करने वाले बहुत सारे कलाकार उभर कर अब आ चुके हैं।
जी।
मैम, रिकॉर्ड बनाना अपने आप में एक बहुत मुश्किल काम है। सबसे पहली बात, हमें वक्त हालात के साथ साथ काम करना पड़ता है बहुत ही प्रेशर में, तभी आप एक रिकॉर्ड बना सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे वक्त की बड़ी पाबंदी होती है।
जी बिल्कुल।
साथ ही साथ मैम, मैं किस मटेरियल पे काम कर रहा हूँ, क्या मेरे पास टूल्स है, वो सब कुछ की जानकारी आपको उन्हें देनी है। तो पहला जब मैंने नेशनल रिकॉर्ड बनाया मैम, उस वक्त मेरे साथ कोई भी नहीं था, अकेले ही मैं सब कुछ करता गया, धीरे धीरे नेशनल रिकॉर्ड बन गया। अभी जब वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने पे आया हूँ मैम, तो मेरे कुछ दोस्तों ने, मेरे कुछ सहयोगियों ने मेरा बड़ा साथ दिया, बहुत सपोर्ट किया मुझे मैम, इसके लिए बहुत प्रेरणा दी, उन सब का मैं आभारी हूँ।
बिल्कुल शुभम, इन आपकी ये कला, आपकी ये रुचि, कहीं ना कहीं आपकी रुचि रही है तभी आप इस कला में इस क्षेत्र तक, इस मुकाम तक पहुंच पाए हो। इससे परे अगर शुभम वर्मा की बात करें, आपके पेशे के बारे में, आपके स्कूल लाइफ, आपके कॉलेज लाइफ के बारे में, इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
जी, मेरी शुरुआती स्कूल की पढ़ाई दिल्ली पब्लिक स्कूल धनबाद से शुरू हुई। उसके बाद मैं देवघर गया, फिर वहाँ एक साल वहाँ पढ़ा, पलामू गया तो वहाँ से मैंने अपना दसवां बारहवां ख़त्म किया। उसके बाद ऑल ओवर इंडिया की कंपटीशन की बात करें तो <clears throat> अभी तक तीन परीक्षा मैं दे चुका हूँ मैम, मेडिकल, लॉ और डिज़ाइनिंग। मेडिकल का उस वक्त था नीट, लॉ का था क्लैट और डिज़ाइनिंग का निफ्ट। तो मैम तीन एग्ज़ाम में से दो एग्ज़ाम मेरा क्लियर हो गया था, एक कुछ परसेंटेज की वजह से छूट गया था। मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट डिज़ाइनिंग था, इसलिए मैम मैं इस क्षेत्र में आगे बढ़ने का सोचा और इसके साथ साथ निफ्ट पटना में एडमिशन लिया। सन 2014 से 2018 तक मैंने निफ्ट पटना में अपनी पढ़ाई पूरी की। 2018 में ग्रेजुएशन ख़त्म किया। उसके बाद मैम मैं बाज़ार में उतरा काम के लिए। मैम शुरुआती दौर में ही मेरी रुचि हस्तशिल्प, हस्तकलाओं में ही रही। मैंने पूरे कॉलेज लाइफ में हस्तशिल्पों का ही अध्ययन किया एवं उनका, उन पर काम किया, उन पर, उनको लेकर और आगे बढ़ता रहा। कॉलेज के बाद, कॉलेज के बाद के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले मैं था 2018 में झारक्राफ्ट, उद्योग विभाग झारखंड सरकार के अंतर्गत आता है। करीब एक साल मैं वहाँ रहा। उसके बाद मैं बिहार सरकार उद्योग विभाग के उपेंद्र महारथी ज्वाइन किया। दो साल यहाँ अपनी सेवा देने के बाद कोरोना लॉकडाउन, कोरोना लॉकडाउन के टाइम में अपने, अपने जॉब छोड़कर तब धीरे धीरे अपने काम पे आया और अब बिजनेस करता हूँ मैं इस चीज़ को लेके।
जी।
पढ़ाई मेरी पिछले साल ख़त्म हो चुकी है और अब मैं अपने काम को ही लेके आगे बढ़ना चाहता हूँ।
अ, कहीं ना कहीं इस कला के अतिरिक्त भी आपका एक अपना काम है जो कि आप पेशा के रूप में कह सकते हैं, आपके अर्निंग के लिए वो आप कार्य कर रहे हैं।
जी मैम। जी।
ओके, तो ये अ, जो आपका पेशा है, जो आपका कार्य, जो आपका सोर्स ऑफ इनकम है, क्या वो भी इस ब्रोकन ग्लास से जुड़ा है वो या फिर इससे बिल्कुल परे है?
मैम परे तो बिल्कुल है, पर अगर हम चाहें तो उस काम में भी इस ब्रोकन ग्लास को ऐड कर सकते हैं। मेरा बेसिकली इंटीरियर डिज़ाइनिंग का काम है जो कि पटना में चलता है। मैं पटना के विभिन्न प्रोजेक्ट्स पे हाथ डालता हूँ, उन्हें लेता हूँ एवं उन्हें सफलतापूर्वक ख़त्म करता हूँ। अभी तक मैंने करीब 20 से 25 प्रोजेक्ट ख़त्म कर चुका हूँ पटना में ही, सरकारी और साथ साथ गैर सरकारी दोनों। अगर शैटर ग्लास आर्ट की बात करें तो मैं रेस्टोरेंट, कैफ़े या घर का इंटीरियर में भी ग्लासेस पर, डोर पर मैं ये शैटर ग्लास यूज़ कर सकता हूँ। डिपेंड करता है क्लाइंट का क्या डिमांड है, उनका क्या बजट है इस पर।
जी बिल्कुल। शुभम, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आपकी रुचि और आपका पेशा कहीं ना कहीं एक दूसरे के पूरक हैं। आपको भविष्य की योजनाओं के लिए, आपके वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं हम सभी की तरफ से।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और आप आएँ और इस एक अद्भुत कला के बारे में हमारे दर्शकों के साथ जो इतनी सारी जानकारियाँ साझा की, उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, बिहार बिहान ये कार्यक्रम जिसमें कि हम वर्तमान से इतिहास तक, अपने खास मेहमान से रूबरू करवाने से लेकर अनमोल वचन तक, स्वास्थ्य से लेकर हर एक क्षेत्र को छूने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसके बाद काम शुरू होता है हमारे दर्शकों का। जी हाँ, कहते हैं पत्राचार एक माध्यम है जो अब आपके रिश्ते को और भी मजबूत बनाता है, आपके बीच प्रेम को बढ़ाता है। जी हाँ, हमारा और हमारे दर्शकों का जो रिश्ता है वो काफ़ी मजबूत है। आप सभी का प्यार हमें मिलता है, लेकिन हमें ऐसे ही प्यार की और ज़रूरत है, आपके सलाह, आपके विचार की ज़रूरत है, आपके सुझाव की ज़रूरत है। जी हाँ, बिल्कुल। हमारा कहने का तात्पर्य ये है कि आप हमें पत्र ज़रूर लिखें, अपने विचार हमारे साथ साझा ज़रूर करें। तो उठाइए कागज़ और कलम और नोट कीजिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक दूरदर्शन केंद्र, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at the rate of Gmail dot com.